कुम्ब यानी एक्विरियस इस राशिका मई महीने का भविश्वल बताने जा रहे हैं आपकी राशिक से सारे ग्रह बहुत अच्छे हैं परस्पती 10th में हैं और शनी जो आपकी राशिका स्वामी 11th में हैं सन, मंगल और बुद्ध इस सारे ही अच्छे हैं तो ऐसा कहा जा सकता है कि यह महीना बहतरीन है वन अफ दे बेस्ट मंथ अफ दिस यर इस दोरान आप जो भी कारी कीजेगा उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी आर्थिक दरस्टी से बहुत अच्छा समय है कोई नया व्यवसाय शुरू कर सकते हैं कोई नया जॉब प्राप्त कर सकते हैं वर्तमान जॉब में उन्नती हो सकती है कोई रुका हुआ धन प्राप्त हो सकता है अगर किसी बैंक की अवित्य संस्थान आजी से सरकार आजी से कोई रिण प्राप्त करना चाह रही है किसी योजना के अंदरगत तो उसमें भी आपको सफलता प्राप्त होगी, आपकी मान सम्मान में वरद्धी होगी, साख आपकी वरद्ध में बड़ोत्री होगी और नए संपर्ख बनेंगे और ये संपरक आपके लिए काफी लापदायक से धूंगे मनोबल आपका बना रहेगा पारिवार एक सुख पर वरद्दी होगी पारिवार एक वातावरन खोशहाली ली रहेगा एवार में कोई शुबकारे, मंगलकारे हो सकता है आपका स्वयम का हो सकता है, या किसी भाई वहन का विभा, या शिशुजन्म हो सकता है. और भी कोई भैत्मुन कारे परिवार में संपन्न हो सकता है। कहने का ताट पर यह हुआ कि पारिवारिक दरस्ती से ये महीना बहुत अच्छा है। जमीन खरी सकते हैं, या फ्लेट वगेरा खरी सकते हैं, वहां खरीदने का योग चल रहा है, और यात्राओं का योग चल रहा है, और यात्राओं का योग चल रहा है, और यात्राओं जो है, एक तो काम के लिए रहेंगी, और साथ में इसमें रिक्रिएशन भी रहेगा, दोनों ही कारे हो जाते हैं, तो एक पंथ दो काज वाली जो कहवत है, यहां पर आपके लिए बहुत उफ्योक्त है, कोई नया परिम परसंग प्रारम हो सकता है, और अगर इस वार ऐसा हुआ, तो फिर यह परिम परसंग काफी लंबा चलेगा, और आगे चल कर विवा में पढ मन रखते हैं, तो वहां पर आपको कोई नया पदभार भी प्राप्त हो सकता है, खुल मिलाकर मन में उत्सा बना रहेगा, और बढ़ चड़कर कारियों में हिस्सा लेगा। कर दो, कर दो, दो वहां पर आपको कारियों में हिस्सा रहेगा, तो बबत्सा बना रहेगा, और आपको कार विवा मन पर इसा बना बढ़ से लागे उत्सा बाा ऑटे हैं, तो वहां परो.